नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 22 दिसंबर 2021 के daily the Hindu editorial discussion में आपका स्वागत है। पांच इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स मैं आज आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं। एक आर्टिकल है सौम्या शिवकुमार जी का, सामने आपको आर्टिकल नजर आ रहा है, how the code on wage legalises bonded labour. देखिए 2019 में हमारी प्रेसिडेंट सरकार ने पास किया था द कोड ऑन वेजेस। अब ये पर्टिकुलर कोड ऑन वेजेस कैसे बॉन्डेड लेबर को प्रमोट करता है? बॉन्डेड लेबर क्या होता है? पहले के समय पे क्या होता था कि बड़े-बड़े जो जमींदार, जोतेदार किस्म के लोग होते थे, वो किसानों को उधार दे देते थे और उस उधार पे बहुत ज्यादा इंटरेस्ट चार्ज करते थे, उनको एक प्रकार के डेप्ट ट्रैप में फंसा लेते थे। ये कोड ऑन वेजेस भी कुछ-कुछ ऐसा कर रहा है। अब ये बहुत बड़ी बात है। अभी शिव कुमार जी किस बेसिस पे इस बात को जस्टिफाई कर रही हैं, इसको यहाँ पे हम लोग इस आर्टिकल में समझने की कोशिश करेंगे। फिर नेक्स्ट है कि रिसेंटली लोकसभा राज्यसभा में दोनों से ही एक बिल पास किया गया है। आपका ये बिल कर क्या रहा है? तो ये बिल इलेक्टोरल रोल्स को आधार के साथ जोड़ रहा है। जी हाँ, इलेक्टोरल रोल डाटा को आधार के साथ जोड़ना। अब इस जोड़ जुड़ाव से क्या नुकसान है, इसको बोला गया है इलेक्शन लॉज अमेंडमेंट बिल। अब ये जो इलेक्शन लॉज अमेंडमेंट बिल है वो आपके इलेक्टोरल रोल को आधार के साथ जोड़ रहा है। इसके बारे में मैंने कल के करंट अफेयर्स में आपको बताया भी था। सरकार ने ये बात क्लियर की है कि अगर आपके पास आधार नहीं है तो भी आपको वोटर आईडी कार्ड दिया जाएगा, ऐसा नहीं है दिया नहीं जाएगा। लेकिन आप कौन से बहाने दे सकते हो कि आपके पास आधार नहीं है, ये अपने आप में एक बहुत बड़ा मुद्दा है। तो इस आर्टिकल में क्या बताया जा रहा है, कैसे यहाँ पे फ्रीडम ऑफ राइट्स वायलेट हो रहे हैं और ओवरऑल पॉसिबल प्राइवेसी का वायलेशन हो सकता है, इन सब चीजों के बारे में कुछ बातचीत है, देखेंगे। नेक्स्ट, रिसेंटली पंजाब में दो किलिंग्स हुई हैं सैक्रिलेज को लेके। सैक्रिलेज समझते हैं ना, सैक्रिलेज मतलब कि किसी पवित्र स्थान को अपमानित करना। ज्यादातर केसेस में इस चीज को धर्म से रिलेट किया जाता है। तो recently golden temple in Amritsar और जो सिख फ्लैग है इन अ गुरुद्वारा एट निजामपुर विलेज, यहां पे दो लोगों को मार दिया गया। और इन्होंने किया क्या था, इनके ऊपर सैक्रिलेज का इल्जाम था। ठीक है, अब इस कंटेक्स्ट में इसको विजिलेंटिज्म कहा जा रहा है। विजिलेंटिज्म मतलब इंडिया एक डेमोक्रेसी, अगर यहां पे कोई गलती करता है तो उसको नियम कानून के हिसाब से सजा दो। ये तो मॉब वायलेंस आपका हो गया। जैसे कि अभी रिसेंटली पाकिस्तान में क्या हुआ था कि एक श्रीलंकन कंपनी मैनेजर ने पाकिस्तान के अंदर एक पोस्टर को हटा दिया, उस पोस्टर के ऊपर कुछ इस्लामिक वर्सेस लिखा हुआ थे, प्रॉफिट मोहम्मद साहब का नाम लिखा हुआ था। इस बेसिस पे मॉब ने उसको तोड़ तोड़ के मार के जला दिया जिंदा। तो अब सोचिए कि ये क्या है, विजिलेंटिज्म है। तो क्या इस प्रकार का विजिलेंटिज्म इंडिया के अंदर हो तो सही होगा? पंजाब के अंदर जो पॉलिटिकल माहौल है, एटमॉस्फेयर है, वो बिल्कुल गर्मा रहा है, इलेक्शंस आने वाले हैं। तो इस कंटेक्स्ट में कुछ व्यू पॉइंट्स दिए गए, इस व्यू पॉइंट्स को समझने की कोशिश करेंगे।
नेक्स्ट जो आर्टिकल मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा वह है Gabriel boric acid test. Actually में चिली में नए प्रेसिडेंट साहब चुन के आ चुके हैं। इनका नाम क्या है? तो इनका नाम है भाई आपका Gabriel boric. अब ये Gabriel boric लेफ्ट विंग को डिनोट करते हैं, लेफ्ट विंग को रिप्रेजेंट करते हैं चिली के अंदर। ये लेफ्ट विंग राइट विंग से कैसे आगे है? चिली के अंदर मिलिट्री कूप्स पहले हुए हैं, किसने मिलिट्री कूप हुए हैं, सेल्वाडोर एलेंडे कौन थे, पिनोचेट कौन थे, ऑगस्टो पिनोचेट, इन सबको यहाँ पे समझने की हम लोग कोशिश करेंगे। आप कह सकते हो ब्रीफ में चिली की थोड़ी बहुत हिस्ट्री हम लोग जानने की कोशिश करेंगे। और अब डीपली इनसिक्योर यूनियन टेरिटरी, ये लद्दाख की बात हो रही है। जब जम्मू एंड कश्मीर को तोड़ के दो यूनियन टेरिटरीज बनाई गई थी तो भले ही जम्मू एंड कश्मीर में दुख का माहौल था, लेकिन यूनियन टेरिटरी ऑफ लद्दाख में खुशी का माहौल था। लेकिन वो खुशी का माहौल दुख में बदल चुका है। ऐसा यहाँ पे किसका कहना है? ये कहना है मुस्तफा हाजी का। ये लॉयर है जे के लद्दाख हाई कोर्ट में। अब ओवरऑल इनके पॉइंट्स को समझने की कोशिश करते हैं। ये जो पॉइंट्स यहाँ पे दे रहे हैं, ये पॉइंट्स मुझे कुछ हद तक बहुत कह सकते हैं रीजनेबल लग रहे हैं। लद्दाख पे ग्राउंड लेवल पे जो लोग हैं वो किन प्रॉब्लम्स को फेस कर रहे हैं, उस प्रॉब्लम्स को यहाँ पे बताया है हाजी साहब ने। तो इन प्रॉब्लम्स को हम भी यहाँ पे देखेंगे और फिर आप खुद असेस करके बताओ कि इनकी कही हुई बातें आपको सही लग रही हैं या गलत लग रही हैं, केंद्र की सरकार को चेंजेस करने चाहिए, चेंजेस करेगी ही केंद्र की सरकार आगे आने वाले समय में। तो ये आर्टिकल्स मैं आज आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं। Starting from Gabriel Boric acid test. तो जो चिली प्रेसिडेंट इलेक्ट है, aim of providing social rights rest on addressing the problem of high income inequality. 2021 के प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस हुए चिली में, इसके चलते रिसेंटली जो लेफ्ट कैंडिडेट हैं Gabriel boric, ये जीत गए। एक्चुअली में आप कह सकते हो कि इन इलेक्शंस की गर्मा गर्मी अक्टूबर 2019 से ही चल रही है। और अगर आप देखो तो ओवरऑल इससे पहले जो सरकार थी उसके प्रेसिडेंट थे सेबेस्टियन पिनेरा। उन्होंने कुछ ऐसे स्टेप्स लिए थे जिसके चलते वो हाईली आप कह लो कि लोगों को पसंद नहीं आ रहे थे। जैसे फॉर एग्जांपल सेबेस्टियन पिनेरा ने ट्रांसपोर्टेशन प्राइसेस बना दिए, प्रोटेस्ट शुरू हो गए। चिली के अंदर जो प्रोटेस्ट थे उस समय की सरकार के अंदर यंग पीपल लीड कर रहे थे, स्कूल जाने वाले बच्चे तक प्रोटेस्ट में सड़कों पर उतर आए। इन बच्चों ने सड़कों में उतर के प्रोटेस्ट में इतना ज्यादा पार्टिसिपेट किया है कि अभी जब मिस्टर बोरिक प्रेसिडेंट बने, इन्होंने अपनी thanks giving speech में इस बच्चों को thank you बोला है अपने इस कैंपेन के लिए। मिस्टर बोरिक, अगर आप चिली की बात करो तो चिली में स्टूडेंट पार्टिसिपेशन रेट बहुत ज्यादा है। हाई स्कूल और कॉलेज में बहुत से बच्चे पढ़ते हैं। मतलब अगर आप परसेंटेज देखो स्कूल गोइंग बच्चों का और यूनिवर्सिटी गोइंग बच्चों का, बहुत सारे लोग यूनिवर्सिटीज, कॉलेजेस, स्कूलों को वहां पे अटेंड करते हैं। अब इस कंटेक्स्ट में मिस्टर Gabriel boric ने मारा है कि ठीक है भाई, मेरे यूथ ने मुझे एक मौका दिया है, इस मौके में मुझे सोशल इश्यूज को सामने रखना है और बढ़ती इनकम इनइक्वालिटी को सॉल्व करना है। जी हाँ, चिली के अंदर इनकम इनइक्वालिटी एक बड़ी प्रॉब्लम है। अब यहाँ पे Salvador Allende, basically Salvador Allende का घोस्ट यहाँ पे इलेक्शन कैंपेन के ऊपर था। इसका क्या मतलब है? देखिए क्या होता है ना, The Hindu editorial में कई बार कुछ ऐसे ऐसे शब्द लिख देते हैं जो हमको समझ में नहीं आते हैं। हम समझते हैं कि who was this Salvador Allende. इसके लिए मैंने इनका यहाँ पे विकिपीडिया का पेज भी खोल रखा है। इनका जन्म 1908 में हुआ था, 26 जून को। 11 सितंबर 1973 की इनकी मृत्यु हो गई और मृत्यु नेचुरल नहीं थी, इन्होंने सुसाइड कमिट किया था। मैं आपको बता दूं, ये 28वें राष्ट्रपति थे चिली के, 3 नवंबर 1970 को ये राष्ट्रपति बने थे, लेकिन 11 सितंबर 1973 को इन्होंने आत्महत्या कर ली। क्यों आत्महत्या कर ली? आत्महत्या इसलिए कर ली क्योंकि एक मिलिट्री कूप हुआ था और इस मिलिट्री कूप को किसने किया था? जनरल ऑगस्टो पिनोचे ने। ठीक है, ये मिलिट्री जनरल थे चिली के, और ये करने में मदद किसने की थी जनरल ऑगस्टो पिनोचे ने, पिनोचे की? तो अमेरिका की सेंट्रल इंटेलिजेंस एजेंसी। जी हाँ, यूनाइटेड स्टेट्स की सेंट्रल इंटेलिजेंस एजेंसी पूरी दुनिया में बवाल मचाने के लिए फेमस है। अच्छा खासा president of Chile Salvador Allende अपना राज चला रहे थे, लोगों के लिए काम कर रहे थे। सोशलिस्ट आप कह लो ये आपके प्रेसिडेंट थे। इन्होंने लोगों की लिविंग स्टैंडर्ड्स को सुधारने की कोशिश की, मेजर इंडस्ट्रीज को नेशनलाइज किया, प्राइवेट कंपनीज की जो बादशाहत थी, मोनोपोली थी, उसको कम करने की कोशिश की, लोगों के लिए काम करने की कोशिश की। लेकिन सल्वाडोर अलेंडे के अगेंस्ट जो मिलिट्री थी आपकी चिली की, उसने कूप कर दिया और कूप के चलते आप देखोगे कि सल्वाडोर अलेंडे ने सरेंडर करने से मना कर दिया, इन्होंने सुसाइड कर लिया। ये जहां रहते थे ला मोनेडा पैलेस, ला मोनेडा पैलेस को चारों तरफ जनरल आप कह लो कि ये जो पिनोचे की आर्मी घेर के खड़ी हो गई, सल्वाडोर अलेंडे ने बोल दिया कि मैं रिजाइन तो नहीं करूंगा, इन्होंने यहाँ पे सुसाइड कर लिया। और अच्छी खासी एक सिविलियन गवर्नमेंट किसके सामने गिर गई? एक मिलिट्री जनता के सामने गिर गई, एक मिलिट्री रूल के सामने गिर गई। और ये मिलिट्री रूल 1973 से 1990 तक चलेगा। अच्छा खासा पिछले 3-4 डेकेड से डेमोक्रेसी चल रही थी चिली के अंदर, एकदम से यहाँ पे मिलिट्री रूल आ गया। और इस मिलिट्री रूल को लाने में एक मेजर रोल प्ले किया था CIA ने, सेंट्रल इंटेलिजेंस एजेंसी ने। तो यही यहाँ पे बोला जा रहा था कि इस बार जो इलेक्शंस हो रहे थे उस इलेक्शंस में भी कुछ कूप जैसा ना हो जाए, जो सल्वाडोर अलेंडे के साथ हुआ वैसा कुछ यहां ना हो जाए, इस बात का डर था। लेकिन ऐसा यहां पे नहीं हुआ है। Gabriel boric डेमोक्रेटिकली यहां पे जीत गए और ये काफी खुश हैं। इनको एक तगड़ी मेजोरिटी यहां पे मिली है, कॉन्फिडेंस के साथ ये ब्रिम कर रहे हैं। इनफैक्ट इलेक्शन से कुछ महीने पहले जब इनसे जर्नलिस्ट वगैरह ने सवाल पूछा कि भाई ये जो यूएस बैक्ड कूप हुआ था जनरल ऑगस्टो पिनोचे का और सल्वाडोर अलेंडे को हटा दिया गया था, आप इसके बारे में क्या सोचते हैं? तो मिस्टर बोरिक ने बोला कि अब ऐसा कुछ नहीं होने वाला है, Chile as a country mature हो चुका है। और अच्छी अच्छी बातें यहाँ पे उन्होंने बोली। अगर मिस्टर बो, बोरिक के, Gabriel boric जो कि अभी प्रेसिडेंट बने चिली के, सिर्फ 35 वर्षीय हैं, ये अपने आप में एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है।
तो इनका जो पॉलिटिकल लाइफ है स्टूडेंट मूवमेंट से शुरू हुई थी। University of Chile student federation को लीड कर रहे थे। इनके एक बड़े साथी थे कम्युनिस्ट पार्टी के कैमिला वेलेजो। कम्युनिस्ट पार्टी भी चिली के अंदर काफी इंपॉर्टेंट है। तो कैमिला वेजिलो और ओवरऑल मिस्टर Gabriel boric ने ओवरऑल मूवमेंट्स को लीड करना शुरू किया। स्टूडेंट पॉलिटिक्स से ये ऊपर उठे, ठीक है। हालांकि कम्युनिस्ट सोशलिज्म और लेफ्ट ब्लॉक भी अपने बहुत सारे छोटे-छोटे फ्रंट में बटा हुआ है, लेकिन एक ऐसा कोalition जिसको मिस्टर Gabriel boric लीड करते थे उसका नाम था ब्रॉड फ्रंट। ये ब्रॉड फ्रंट इन्वायरमेंटल और सोशल राइट्स को इंप्लीमेंट करने की बात करता था। एक ऐसा इकोनॉमिक मॉडल जो कि सोशलिज्म पे आधारित हो, और सोशलिज्म पे आधारित इकोनॉमिक मॉडल में कैपिटलिज्म के लिए कम जगह होती है, प्राइवेट ओनरशिप के लिए कम जगह होती है, सरकार खुद ग्राउंड लेवल पे लोगों के लिए काम करती है, ठीक है। तो इस तरीके के मॉडल के ऊपर अपने पॉलिटिकल कैरियर में आगे बढ़े हैं कौन? Gabriel boric, ठीक है। Gabriel boric का जो इलेक्ट्रिकल इलेक्टोरल कोalition था इसका नाम था अप्रूव डिग्निटी। बहुत सारे इनके यहाँ पे साथी भी थे। चलिए भी सब तो हो गया। प्रॉब्लम यहाँ पे यह है कि अब चिली के सामने प्रॉब्लम क्या है। देखिए वैसे तो अगर आप बात करो तो चिली की पर कैपिटा इनकम बहुत अच्छी है। Organisation for economic cooperation and development OECD के अच्छे मेंबर्स में आता है यहाँ पे चिली। ओके, अगर आप देखो तो चिली बहुत हद तक, चिली में बहुत बड़ा ज्यादा कॉपर माइंस है, ये अपना कॉपर एक्सपोर्ट करते थे। जनरल ऑगस्टो पिनोचे ने अपने राज के समय पे क्या किया, बहुत सारी चीजों को प्राइवेटाइज किया। अब प्राइवेटाइजेशन के चलते बहुत सारे प्राइवेट प्लेयर्स यहाँ पे उठ के आ गए हैं। एक ओलिगार्की टाइप की डेवलप हो गई चिली के अंदर, और ये ओलिगार्की लिटरली चिली को चलाती है। इसमें कुछ पॉलिटिकल क्लास के लोग भी हैं, ओवरऑल कुछ बड़े-बड़े मल्टीनेशनल कॉर्पोरेट्स भी हैं जो कि पूरी तरीके से चिली को यहाँ पे चला रहे हैं। अब इस ओलिगार्की के अगेंस्ट मिस्टर Gabriel boric कितना कर पाते हैं ये देखना बाकी है, क्योंकि आप समझिए बात को, प्रॉब्लमेटिक है चीजें। जनरल ऑगस्टो पिनोचे के समय पे बहुत सारी चीजें प्राइवेटाइज हो चुकी हैं, और जो मिस्टर Gabriel boric है इनका जो पूरा का पूरा कैरियर है वो सोशलिज्म के आधार पर रहा। सोशलिज्म की बेसिक अवधारणा क्या होती है कि सोशलिज्म के अंदर जितने भी रिसोर्सेज हैं उनके ऊपर सरकार का कब्जा रहेगा और सरकार इन रिसोर्सेज को इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करेगी लोगों के बीच में। अब इस कंटेक्स्ट में Gabriel boric जो बड़े-बड़े मल्टीनेशनल कॉर्पोरेट्स हैं आपके चिली के, इनके साथ टक्कर में आ जाएंगे। किस हद तक इन कॉर्पोरेट्स के प्रॉफिट को काट पाते हैं, इनके ऊपर एक्स्ट्रा टैक्स लगा पाते हैं, लोगों तक रिसोर्सेज को पहुंचा पाते हैं Gabriel boric, ये अपने आप में मुश्किल काम है। Let's see, वो तो समय ही बताएगा। नेक्स्ट आर्टिकल चलते हैं, deeply insecure union territory. Video पे लाइक और शेयर का बटन ना दबाए हो दोस्तों तो जरूर दबा दीजिएगा, रिमाइंड कराना जरूरी होता है, बहुत सारे लोगों के दिमाग से निकल जाता है। और हो सके तो ज्वाइन बटन दबा के हेल्प करें, इंस्टाग्राम टेलीग्राम पर फॉलो कर लीजिए, लिंक नीचे दिया हुआ है।
अब बात करते हैं भाई लद्दाख। रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट पास हुआ, ठीक है, दो यूनियन टेरिटरी बन गई, जम्मू एंड कश्मीर टूट गए, union territory of Jammu and Kashmir, union territory of Ladakh, ठीक है भाई। इस particular Jammu and Kashmir reorganisation act of 2019 से पहले लद्दाख के अंदर एक थ्री टायर एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम था। एक टायर पे तो था autonomous hill development council of Leh and Kargil, और दूसरा था जम्मू एंड कश्मीर का bilateral bicameral legislative system. जी हाँ, जम्मू एंड कश्मीर में बाई कैमरल सिस्टम था, विधानसभा भी थी, विधान परिषद भी थी, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली भी थी और स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल भी थी। और इस स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली और स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल के अंदर भी लद्दाख के लोग अपने कह लो की रिप्रेजेंटेटिव्स को चुन के भेजते थे। और बाकी ग्राउंड लेवल पे ये जो हिल काउंसिल थी जिनका नाम है autonomous hill development council Leh और कारगिल की, ये तो देखो यहाँ पे थी ही थी। अब अगर आप बात करो इन हिल काउंसिल की, तो hill councils the biggest elected bodies in Ladakh. ये भैया आप कह लो कि लद्दाख की बिगेस्ट इलेक्टेड बॉडीज थी। अब खास बात यहाँ पे ये है कि ये हिल डेवलपमेंट काउंसिल आपस में एक दूसरे के साथ सिंक्रोनाइज मैनर में काम करती थी, राज्य की सरकार के साथ। हालाँकि मैं आपको बता दूँ कि लद्दाख के अंदर भी चूँकि जम्मू एंड कश्मीर में सारा का सारा फोकस जम्मू एंड कश्मीर की तरफ था, तो लद्दाख कहीं ना कहीं आइसोलेट हो जाता था। तो शुरुआत में जब जम्मू एंड कश्मीर टूट के यूनियन टेरिटरी ऑफ लद्दाख और union territory of Jammu and Kashmir बना, तो लद्दाख के लोग बहुत खुश हुए। लेकिन अब कहीं ना कहीं लद्दाख के लोग नाराज हैं, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि जम्मू एंड कश्मीर में था एक आर्टिकल 35 ए, और आर्टिकल 35 ए के अंदर जो एक्स्ट्राऑर्डिनरी पावर्स थी वो केवल जम्मू एंड कश्मीर के लोगों को नहीं मिलती थी, लद्दाख के लोगों को भी मिलती थी। तो यही यहाँ पे बोल रहे हैं ऑथर। ऑथर कौन है यहाँ पे? तो मुस्तफा हाजी। मुस्तफा हाजी का यहाँ पे क्या बोलना है कि भाई देखिए, पहले आर्टिकल 370 के अंदर जो लद्दाख के लोगों का लैंड था वो प्रोटेक्टेड था। जे एंड के के लैंड प्रोटेक्शन लॉज बहुत आप कह लो रोबस्ट थे। फिर जे एंड के की स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन के थ्रू रिक्रूटमेंट होता था। जो डिस्ट्रिक्ट सर्विस सिलेक्शन बोर्ड था डीएसएसबी, वो डिस्ट्रिक्ट लेवल पर रिक्रूटमेंट करता था। आज की डेट में लद्दाख में ना ही कोई पब्लिक सर्विस कमीशन है, ठीक है, और चूँकि पब्लिक सर्विस कमीशन है नहीं तो लद्दाख में रिक्रूटमेंट हो नहीं रहे। मैंने कुछ दिन पहले ही बताया था कि लद्दाख की जो रिप्रेजेंटेटिव बॉडी है उनका यह बोलना है कि रिक्रूटमेंट तो कराओ लद्दाख के अंदर, नौकरियाँ तो दो, नौकरियाँ ही नहीं है यहाँ पे, ओके। और डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जो भी रिक्रूटमेंट होती थी डीएसएसबी के थ्रू, वो चली गई है लेफ्टिनेंट गवर्नर के कंट्रोल के अंदर। और ऐसा बताया जा रहा है कि लेफ्टिनेंट गवर्नर लद्दाख के लोगों के साथ एक पर्सनल कनेक्ट नहीं बना पा रहे हैं। इस समय पे अगर आप देखो तो लद्दाख के अंदर कोई भी ऐसा लॉ नहीं है जो लैंड को प्रोटेक्ट कर सके या जॉब्स को प्रोटेक्ट कर सके। जो union ministry of tribal affairs है उसने 2019 में बोला था कि लद्दाख को ट्राइबल एरिया डिक्लेयर कर दो, बट अभी तक इसको ट्राइबल एरिया डिक्लेयर नहीं किया गया।
तो इस समय पे लद्दाख एक वल्नरेबल यूनियन टेरिटरी बन गई है। क्यों वल्नरेबल यूनियन टेरिटरी बन गई? क्योंकि पहले लद्दाख के छह मेंबर्स जाते थे जम्मू एंड कश्मीर की स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में, स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल में। अब वो रिप्रेजेंटेशन चला गया, क्योंकि जम्मू एंड कश्मीर में कोई लेजिस्लेटिव असेंबली है ही नहीं। सरकार जम्मू एंड कश्मीर की यूनियन टेरिटरी की लेजिस्लेटिव असेंबली बनाने की बात कर रही, पर उसमें लद्दाख के मेंबर अब आएंगे नहीं, क्योंकि लद्दाख एक अलग यूनियन टेरिटरी बन चुकी है। तो पहला तो ये डेमोक्रेटिक रिप्रेजेंटेशन लद्दाख के लोगों का चला गया। अब लद्दाख में हिल काउंसिल्स बचे हुए हैं, ठीक है। अब इन हिल काउंसिल्स की जो फंक्शनिंग है वो लेफ्टिनेंट गवर्नर के काम के साथ या कह लीजिए डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के काम के साथ सिंक्रोनाइज नहीं हो पा रही है। बहुत सारी लद्दाखी लोकल डिमांड्स को एलजी का ऑफिस सुन नहीं रहा है, इस प्रकार की बातें लद्दाख के अंदर से निकल के आ रही है। अभी के लिए अगर इलेक्टोरल रिप्रेजेंटेशन की बात करो तो लद्दाख से बस एक एमपी चुन के जाते हैं हमारे लोकसभा में, और कोई भी रिप्रेजेंटेशन यहाँ पे लद्दाख का नहीं है। तो एक प्रकार का पॉलिटिकल वैक्यूम बन गया लद्दाख के अंदर। लद्दाख के अंदर पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन कम हो गया है, लोग अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को चुने, इस प्रकार की चीजें कम दिख रही हैं। लेकिन ब्यूरोक्रेटिक रेगुलेशंस यहाँ पे टाइटन हो गए, ठीक है। ब्यूरोक्रेट, ब्यूरोक्रेसी, यूनियन गवर्नमेंट के जो डायरेक्ट ऑफिसर्स लद्दाख में पोस्टेड ऑन गवर्नमेंट ड्यूटी, इनकी ताकत यहाँ पे बढ़ गई है। और एक फंडामेंटल कॉन्स्टिट्यूशनल डाइकोटॉमी आ गई लेफ्टिनेंट गवर्नर के ऑफिस के बीच में और हिल काउंसिल्स के बीच में। जो लेफ्टिनेंट गवर्नर और उनके ऑफिसेस के काम करने का तरीका वो यहाँ पे काफी बदल चुका है। अगर देखा जाए तो लेफ्टिनेंट गवर्नर उनकी जो टीम है वो ग्राउंड लेवल पे तो लद्दाख के लिए काम कर रही है, लेकिन उनका दिल दिल्ली में है। तो दिल्ली से जो आदेश आता है उसको यहाँ पे इंप्लीमेंट करते हैं, कॉर्पोरेट तरीके से काम हो रहा है लद्दाख के अंदर, और उसके चलते लद्दाख के लोगों के साथ इनका एक कनेक्ट नहीं बन पा रहा है। जो ऑफिसर्स हैं वो भी लोकल ज्यादा है नहीं, नया रिक्रूटमेंट एक्चुअली में यहाँ पे हो नहीं रहा है। इसलिए दो ऑर्गेनाइजेशंस यहाँ पे उठ के आए हैं। एक ऑर्गेनाइजेशन सुना होगा ना आपने द एपेक्स बॉडी लेह, और दूसरा सुना होगा कारगिल डेमोक्रेटिक अलायंस। अब ये एपेक्स बॉडी लेह और कारगिल डेमोक्रेटिक अलायंस ये पहले अलग-अलग डिमांड रखते थे, लेकिन अब ये दोनों मिलकर एक दूसरे के साथ काम कर रहे हैं और उनका एक कॉमन एजेंडा बन चुका है, वो है स्टेटहुड, कि लद्दाख को एक अलग से स्टेट बनाओ, उस स्टेट की अपनी खुद की लेजिस्लेटिव असेंबली होगी, उस लेजिस्लेटिव असेंबली के अंदर लद्दाख द्वारा चुने हुए रिप्रेजेंटेटिव्स होंगे जो कि लद्दाख के लिए काम करेंगे। क्योंकि अभी के लिए लद्दाख के लोगों को लग रहा है कि जो रिप्रेजेंटेटिव्स केंद्र की सरकार ने अपॉइंट किए वो लद्दाख के इंटरेस्ट में उतना काम नहीं कर रहे हैं, ब्यूरोक्रेटिक इंटेंगल्स बहुत ज्यादा है, लोगों के लिए रिक्रूटमेंट नहीं हो रही है, एडमिनिस्ट्रेशन में प्रॉब्लम आ रही है, वगैरह वगैरह यहाँ पे बातें कही जा रही हैं। तो आपसे मैं जानना चाहूंगा कि लद्दाख को लेके आपकी क्या सोच है यहाँ पे, क्या लद्दाख को यहाँ पे सिक्स शेड्यूल स्टेटस स्टेट देना चाहिए या फिर यूनियन टेरिटरी के अंदर ही एक लद्दाख की लेजिस्लेटिव असेंबली बनानी चाहिए? लेट मी सी कि आपके यहाँ पे क्या व्यू पॉइंट्स निकल के आते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं thinking before linking, despite progressive aspects linking electoral rolls with Aadhaar raises apprehensions. तो भैया मीनिंगफुल डिबेट के बिना और वाइडर कंसल्टेशन के बिना यूनियन गवर्नमेंट में लोकसभा में और राज्यसभा में दोनों से एक बिल को पास करा लिया, जिसके चलते अब इलेक्टोरल रोल्स को आधार के इकोसिस्टम के साथ जोड़ा जाएगा। तो आधार का डाटा को वोटर आइडेंटिटी के साथ जोड़ना, इसमें कुछ अच्छी चीज है, इसमें कुछ बुरी चीज है।
पहली अच्छी चीज इस बिल में क्या है, चार क्वालिफाइंग डेट्स रखी गई हैं। पहले क्या था कि भाई अगर आपको एक साल में वोटर आईडी कार्ड चाहिए तो एक जनवरी कट ऑफ डेट थी। अगर एक जनवरी तक साल में आप 18 साल के हो गए तो आपको वोटर आईडी कार्ड मिल जाएगा, नहीं तो फिर आपको अगले ही साल वोटर आईडी कार्ड मिलेगा। अब चार डेट्स फिक्स की गई हैं, तो चार बार मौके बन के आते हैं साल के अंदर जब आप अपना वोटर आईडी कार्ड अलग से इशू करा सकते हो। तो आप ये कह सकते हो कि एक अच्छी चीज है। दूसरा, यहाँ पे अगर आप इलेक्टोरल रोल्स को आधार के साथ लिंक करते हो तो जो फर्जी किस्म के वोटर्स हैं जिन्होंने अपने आप को बार बार इनरोल करा रखा है, बहुत सारे अलग अलग वोटर आईडी कार्ड्स ले रखे हैं, ये हट जाएगा। दूसरा, रिमोट वोटिंग शुरू हो सकती है आधार ऑथेंटिकेशन के थ्रू। मान लो कोई एक पर्टिकुलर पर्सन अपने स्टेट में नहीं है वोटिंग के समय पे, तो वो कहीं और बैठ के भी वोटिंग कर सकता है। तो ये कुछ चीजें यहाँ पे अच्छी अच्छी निकल के आती हैं किसकी, आधार को इलेक्टोरल रोल के साथ मैच कराने की। लेकिन यहाँ पे कुछ जेन्युइन कंसर्न्स भी हैं और वो जेन्युइन कंसर्न्स हमारी इलेक्टोरल डेमोक्रेसी के ऊपर वॉर करते हैं। अपोजिशन का ये बोलना है कि वो वोटर्स जो अपनी आधार डिटेल्स यहाँ मान लो सबमिट नहीं कर पाए, उनसे उनके इलेक्टोरल आईडी कार्ड छीन लिए जाएँगे। अब यहाँ पे ओवरऑल सरकार ने क्लियर कट एक बात बोली है कि देखिए, अगर किसी के पास आधार कार्ड नहीं है तो उसका वोटर आईडी कार्ड नहीं छीना जाएगा अगर वो आधार ना होने के वैलिड रीजंस दे पाए। ये वैलिड रीजंस क्या है ये अभी तक क्लियर नहीं हो पाए हैं, समझ गए। और अगर आपके पास वैलिड रीजन नहीं है, आप आधार नहीं दे रहे हो, तो हो सकता है आपका वोटर आधार का वोटर आईडी कार्ड रद्द कर दिया जाए। तो ऐसे केसेस में आपको प्रॉब्लम हो सकती है, आपका जो वोट डालने का अधिकार है वो यहाँ पे छीना जा सकता है, ठीक है। प्लस जो एक अच्छाई बताई गई है इस बिल की, क्या अच्छाई क्या बताई गई है कि वो सिटीजन जिन्होंने अपने आप को वोटर की तरह इनरोल करा रखा है एक से ज्यादा कॉन्स्टिट्यूएंसीज में, उनको हटाना। तो सबसे खास बात तो ये कि जो आधार है ना, वो रेजिडेंटशिप की आइडेंटिटी को दिखाता है, सिटीजनशिप की आइडेंटिटी को नहीं दिखाता है। तो बाहर का भी कोई इंडिविजुअल इंडिया के अंदर आके रह रहा है और रेजिडेंट है लंबे समय से, तो आधार कार्ड ले सकता है, उसका सिटीजन होना जरूरी नहीं है। तो Aadhaar is a proof of residentship, not citizenship. और प्लस ऐसे बहुत से इंस्टेंसेस देखे गए हैं जहाँ पे जाली और फर्जी आधार कार्ड भी इशू हुए हैं। तो जब आधार कार्ड ही पूरी तरीके से जेन्युइन नहीं है, फेक है, तो 90% ज्यादा आबादी के आधार कार्ड इशू हो चुके हैं, तो आधार कार्ड के बेसिस पे आप वोटर आईडी कार्ड को कैसे जेन्युइन कर लोगे जब खुद पूरी तरीके से आधार कार्ड यहाँ पे जेन्युइन नहीं है। प्लस सुप्रीम कोर्ट ने एक टेस्ट रोल किया है। देखिए, अगर कोई भी आप नियम कानून लेके आते हो तो वो नियम कानून तीन आधारों पर सेट बैठना चाहिए। पहले तो एक प्रॉपर लॉ के आधार पर आना चाहिए, दूसरा उससे एक लेजिटिमेट स्टेट इंटरेस्ट निकले, तीसरा उससे प्रोपोर्शनैलिटी निकले। यहाँ पे जो हमारे मिनिस्टर साहब है, मिस्टर किरेन रिजिजू साहब, उन्होंने बोला है कि इलेक्शन लॉ अमेंडमेंट बिल इन तीनों आधारों पर सेट बैठता है। नीचे कमेंट बॉक्स में मुझे आप लोग एक मिलियन डॉलर क्वेश्चन का आंसर बताओ, permissible law, legitimate state interest और प्रोपोर्शनैलिटी, इन तीन चीजों का सिद्धांत सुप्रीम कोर्ट ने कौन से जजमेंट में दिया है? Just let me know in the comment box below, मैंने पहले आपको पढ़ाया।
तो कुल मिला के आधार को इलेक्टोरल आईडी कार्ड के साथ जोड़ना, इलेक्टोरल रजिस्ट्रेशन को आधार के साथ जोड़ना, इसमें क्या प्रोपोर्शनैलिटी का टेस्ट फुलफिल हो रहा है? क्योंकि देखिए आपके पास आधार कार्ड नहीं है, इसके एग्जेम्पशंस कौन-कौन से तय किए हैं केंद्र की सरकार ने, अभी के लिए क्लियर नहीं है। तो कल की डेट में ऑन बेसिस ऑफ प्रिंसिपल, मान लो मैं सिर्फ प्रिंसिपल के बेसिस पे बोलता हूं कि मैं अपने आधार कार्ड को वोटर आईडी कार्ड के साथ मैच नहीं कराना चाहता। मान लो मेरे पास आधार कार्ड है, मेरे पास वोटर आईडी कार्ड भी है, या फिर मान लो मेरे पास वोटर आईडी कार्ड नहीं है, मेरा ये प्रिंसिपल है कि मैं नहीं चाहता कि मैं अपने आधार कार्ड को वोटर आईडी कार्ड के साथ मैच करूं, तो ऐसे केसेस में भी क्या मेरे पास वोटर आईडी कार्ड रहेगा या मुझसे छीन लिया जाएगा इस नए इलेक्शन लॉ अमेंडमेंट बिल के हिसाब से? ये क्वेश्चन अभी अननोन है। तो मान लो ऑन बेसिस ऑफ प्रिंसिपल आप अपना Aadhaar card voter ID card के साथ मैच नहीं कराना चाहते हो और सरकार आपसे आपका वोटर आईडी कार्ड छीन लेती है, तो क्या यहाँ पे प्रोपोर्शनैलिटी का सिद्धांत सेट बैठेगा या वायलेट हो जाएगा? ये एक बड़ा सवाल यहाँ पे उठता है। तो सफिशिएंट कॉज क्या है आधार ना होने का, इसके प्रॉपर साक्ष्य, इसके प्रॉपर लॉजिक अभी भी केंद्र सरकार की तरफ से नहीं आए हैं और इसके चलते ओवरऑल बहुत सारे लोगों के वोट डालने का जो अधिकार है वो छीना जा सकता है। ठीक है, तो बेसिकली इस पर्टिकुलर नियम कानून के ऊपर काफी सारी डिस्कशन होना चाहिए था, बहस होना चाहिए था, लेकिन अभी के लिए नियम कानून पास हो चुका है, लोकसभा राज्यसभा दोनों से जल्द ही इंप्लीमेंट हो जाएगा। इसके क्या आउटकम्स हैं वो आगे आने वाले समय में लोग बात करेंगे। Next, a foul cry, neither vigilantism nor disproportionate punishment are answers to sacrilege. दो इवेंट्स हुए हैं अभी, एक तो sanctum sanctorum of the Golden Temple in Amritsar में एक आदमी को मारा गया और एक Sikh flag in gurdwara at Nizampur village in Kapurthala, यहां पे एक आदमी को मारा गया। क्यों मारा गया? इनके ऊपर इल्जाम क्या थे? इन्होंने सैक्रिलेज कमिट किया है, इन्होंने सेक्रेड चीजों की अपमान किया, यह बात यहां पे बोला गया। अब स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के इलेक्शन होने वाले हैं ओवरऑल अगले साल, अगला साल, साल ये तो खत्म ही हो गया, दिसंबर चल रहा है ऑलमोस्ट, ठीक है ना। आज कौन सी तारीख है? 22 दिसंबर है शायद, तो ऑलमोस्ट महीना खत्म होने पे 9 दिन बाद हमारा नया साल यहाँ पे शुरू हो जाएगा। तो इस नए साल के अंदर पॉलिटिकल पार्टीज बहुत सारे आप कह लो कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज चालू हो रही हैं, ठीक है ना। सैक्रिलेज के ऊपर पॉलिटिकल लीडर्स एक दूसरे के ऊपर इल्जाम लगा रहे हैं। विजिलेंटिज्म यहाँ पे हुआ है, दो लोगों के ऊपर सैक्रिलेज का इल्जाम लगा और उनको ऑन द स्पॉट वहां पे मार दिया गया, एक प्रकार के मॉब वायलेंस के थ्रू उनको वहां पे मार दिया गया। ना ही इनके खिलाफ कोई इंक्वायरी हुई, ना इनकी आप कह लो कि जो भी इन्होंने एक्ट किए इसके ऊपर कोई बातचीत हुई। तो सच में एक्चुअली में वहां पे क्या हुआ यह पता नहीं हो पाएगा, क्योंकि जिस इंसान ने गलती की थी उसको गलती का आप कह लो जस्टिफिकेशन देने का मौका नहीं मिला, उसको वहीं पे मार दिया गया। तो क्या यहाँ पे इन लोगों को सजा नहीं मिलनी चाहिए जिन्होंने विजिलेंटिज्म किया है, जिन्होंने बिना किसी चीज का इंतजार किए उसको ऑन द स्पॉट वहीं पे मार दिया? और इससे क्या कम्युनल टेंशन फैलने के चांसेस नहीं है? देखा जाए तो राज्य की सरकार को यहाँ पे एक्शन लेना चाहिए, लेकिन बहुत ही मुश्किल है एक्शन यहाँ पे। क्यों मुश्किल है? क्योंकि भाई इलेक्शन आने वाला और कोई भी पॉलिटिकल पार्टी रिलीजियस सेंटिमेंट के साथ यहाँ पे पंगा लेने की कोशिश नहीं करेगी। इनफैक्ट यहाँ पे जो कांग्रेस के चीफ हैं नवजोत सिंह सिद्धू, उन्होंने तो ये तक बोल दिया कि भाई जो भी सैक्रिलेज कर रहा है उसको खुले सड़क पे टांग दो, मतलब पब्लिकली उसकी हैंगिंग करो। तो अब आप कह सकते हो यहाँ पे कि नियम कानूनों की यहाँ पे कोई भी वैल्यू नहीं रह रही है। 2018 में पंजाब की जो स्टेट कैबिनेट थी उसने कुछ अमेंडमेंट्स पास किए थे इंडियन पीनल कोड में, और ये बोला था कि जो सैक्रिलेज कर रहा है उसको लाइफ इंप्रिजनमेंट की सजा दो। Sacrilege against the holy books of major religion, जैसे कि आप कह लीजिए हिंदुइज्म में गीता है, इस्लाम में कुरान है, आपका सिख में गुरु ग्रंथ साहिब है। तो अगर कोई होली बुक्स, बुक्स की अपमान करता है तो उसको ऑन द स्पॉट सजा दो। सजा यहाँ पे क्या दी गई? लाइफ इंप्रिजनमेंट की, ठीक है। वहीं पे अगर आप सुप्रीम कोर्ट की बात करो तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि section 295 A of the Indian penal code क्या बोलता है कि कोई रिलीजन का इंसल्ट करता है तो उसको 3 साल तक की सजा हो सकती है। तो ठीक है, आप इन पर्टिकुलर एक्ट्स को अमेंड कर सकते हो। देखिए, मैं आपको ये बता दूं कि ये जिस आथर ने इस आर्टिकल को लिखा है उनका ये बोलना है कि भाई देखिए, अगर आप सैक्रिलेज करते हो, किसी धार्मिक चीज का अपमान करते हो, तो उसकी सजा एक लिमिट से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। पाकिस्तान के अंदर आपको पता है ब्लास्फेमी लॉज है, और उस ब्लास्फेमी लॉज के अंदर पाकिस्तान के अंदर इस्लाम से रिलेटेड अगर किसी भी चीज की आपने अपमान किया है, बुराई की है, तो आपको जान की सजा है, जान से मार दिया जाएगा, पब्लिक हैंगिंग आपकी हो जाएगी। बहुत सारे लोगों को तो ब्लास्फेमी लॉ के अंदर पाकिस्तान के अंदर फांसी भी हुई है। तो क्या इस प्रकार के इतने सीरियस और खतरनाक लॉज इंडिया में लाना सही है? डेमोक्रेसी की कंडीशंस में सही नहीं है। देखिए, किसी धर्म की, किसी पवित्र चीज की अपमान करना गलत है, उसकी सजा भी होनी चाहिए, बट सजा ऐसी नहीं होनी चाहिए कि आप फांसी पे चढ़ा दो या लाइफ इंप्रिजनमेंट दे दो, जैसा कि पंजाब की स्टेट कैबिनेट ने करने की कोशिश की है। और विजिलेंटिज्म तो बिल्कुल ही नहीं होना चाहिए, और इंडिया में तो विजिलेंटिज्म के भी साक्ष्य देखने को मिले हैं, ऑन द स्पॉट ही यहाँ पे लोगों को मार दिया गया। तो बस यही यहाँ पे बोला जा रहा है कि पब्लिक ये पॉलिटिकल पार्टीज का ध्यान यहाँ पे ये होना चाहिए कि पब्लिक एंगर को रोको, सैक्रिलेज के ऊपर पॉलिटिक्स मत करो, लेकिन पॉलिटिक्स पूरी हो रही है और कोई भी इन दो किलिंग्स के ऊपर ध्यान नहीं हो रहा है। ये जो विजिलेंटिज्म के चलते दो किलिंग्स हुई हैं ये गलत है, इनको क्रिटिसाइज करने के बजाय पॉलिटिक्स में चलते ये पॉलिटिकल पार्टीज वोट खींचने की कोशिश कर रही है, ये यहाँ पे बताया जा रहा है। नेक्स्ट आर्टिकल पे आते हैं। ये आर्टिकल पूरा डिस्कस नहीं करूंगा, सबसे मेन पॉइंट्स डिस्कस करूंगा जो यहाँ पे सौम्य शिव कुमार जी दे रही हैं। इनका ये बोलना है कि भैया debt bondage, उधार के नाम पे एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल को पूरी जिंदगी के लिए अपना गुलाम बना लेना, ये यहाँ पे हो रहा है। और किसके थ्रू हो रहा है? कोड ऑन वेजेस 2019 के थ्रू हो रहा है। ये बहुत बड़ा इल्जाम है। क्या बताई जा रही है ऑथर यहाँ पे? ऑथर यहाँ पे ये बोल रहे हैं कि यहाँ पे एम्प्लॉयर्स को परमिशन दे दी गई है कि ये लिमिटलेस क्रेडिट एडवांसेस दे सकते हैं वर्कर्स को, और उसके ऊपर एक अनस्पेसिफाइड इंटरेस्ट रेट चार्ज कर सकते हैं। मतलब जैसे फॉर एग्जांपल मान लो मैं एक गरीब आदमी हूं और मैं अपने एम्प्लॉयर के यहाँ काम कर रहा हूं, मान लीजिए सात आठ हजार रुपए मेरी महीने की तनख्वाह है, ठीक है।
तो अब के ये जो कोड ऑन वेजेस 2019 है, जिसके चलते मेरा एम्प्लॉयर मुझे उधार पे पैसे दे सकता है और उधार पे पैसे देने वाली कोई लिमिट नहीं है और उन्हीं पैसों को मेरी तनख्वाह के थ्रू वो वसूल कर सकता है। अब ये जो उधार पे देने का नियम था और वसूल करने का नियम था, इसके ऊपर कुछ रिस्ट्रिक्शंस होनी चाहिए और ये रिस्ट्रिक्शंस पहले एग्जिस्ट करती थी। ये रिस्ट्रिक्शंस कहां एग्जिस्ट करती थी? Under rule 21 of the minimum wages rules 1950। देखिए rule 21 of the minimum wages rule 1950 को यहां पे समझने की कोशिश करते हैं। सब रूल 2 6 क्या बोलता था कि अगर मान लो कोई एक गरीब आदमी को एम्प्लॉयर करता है एम्प्लॉयर, तो एम्प्लॉयर मैक्सिमम एडवांस जो अपने एम्प्लॉयर को दे सकता था, मतलब एम्प्लॉयर मैक्सिमम एडवांस जो अपने एम्प्लॉय को दे सकता था वो होता था दो महीने की तनख्वाह। तो दो महीने की तनख्वाह वाज द मैक्सिमम अमाउंट आप कह लो जितना एडवांस में दिया जा सकता था एक एम्प्लॉयर के द्वारा एक एम्प्लॉय को। ठीक है, पहली चीज। दूसरी चीज, अगर आपको वसूलना है वो पैसा उस एम्प्लॉय से, वसूलोगे तो है ही, उधार दिया तो वसूलेगा आदमी, फ्री में तो कोई देता नहीं आज की डेट में कुछ पैसा। तो वसूलने के लिए आप महीने की तनख्वाह का एक चौथाई से ज्यादा नहीं काट सकते। तो ये पहले नियम कानून एग्जिस्ट करता था किसके अंदर? Under rule 21 of the minimum wages central rules 1950। तो मिनिमम वेजेस सेंट्रल रूल्स 1950 के अंदर अगर एम्प्लॉयर एम्प्लॉय को पैसे दे रहा है तो मैक्सिमम दो महीने की तनख्वाह दे सकता है एज एन एडवांस, और उसको वसूलने के लिए प्रति महीना उसकी तनख्वाह से not more than one fourth of the monthly wages वो काट सकता है। तो आठ हजार की तनख्वाह है तो दो हजार रुपए ज्यादा वो नहीं काट सकता है। लेकिन अब चीजें बदल गई हैं कोड ऑन वेजेस 2019 के थ्रू। कोड ऑन वेजेस 2019 के थ्रू एक एम्प्लॉयर अपनी एम्प्लॉय को अनलिमिटेड अमाउंट ऑफ एडवांस दे सकता है, एडवांस के ऊपर कोई लिमिट नहीं रखी गई है। ठीक है, और अगर पैसा वसूलना है तो वसूलने के लिए मंथली जो भी उसकी तनख्वाह है उसका 50% तक वो तनख्वाह में से काट सकता है। तो अब इसका क्या मतलब हुआ? और एक और बात यहां पे बता दूं, इंटरेस्ट का सिद्धांत यहां पे ला दिया गया है। कोड ऑन वेजेस 2019 के अंदर साफ-साफ ये लिखा हुआ है कि अगर एडवांस दिया है तो जब वो एडवांस वसूलेगा तो एडवांस का प्रिंसिपल सम नहीं, उसका इंटरेस्ट भी वसूलेगा। वो इंटरेस्ट कितना होगा ये कहीं पे भी डिफाइंड नहीं है। तो एक एम्प्लॉय, एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉय को पैसा दे रहा है, कितने इंटरेस्ट रेट पे दे रहा है ये डिफाइंड नहीं, तो इंटरेस्ट रेट एम्प्लॉयर अपने हिसाब से डिसाइड करेगा। तो इससे जो लोग हैं, जो आप कह लो, अ, वर्कर्स हैं, उनके राइट्स यहां पे वायलेट होते हैं। तो कोड ऑन वेजेस 2019 एक्चुअली में एम्प्लॉयर्स को यह ताकत देता है कि वो debt bondage में फंसा सकते हैं लोगों को, और ये एक खतरनाक चीज है यहाँ पे। क्यों? क्योंकि पहले की जो लिमिट थी दो महीने का एडवांस देना, वो यहाँ पे डाइल्यूट कर दी गई है। तो जो एम्प्लॉयर है वो एम्प्लॉय को अनलिमिटेड अमाउंट ऑफ एडवांस दे सकता है। अब एडवांस दान धर्म में दे रहा हो तो बात है, दान धर्म में कोई देता नहीं कुछ, उसको वसूलने के लिए 50% तक की सैलरी काट सकता है। और कितना इंटरेस्ट चार्ज करेगा इसके ऊपर कोई लिमिट नहीं है। तो इस बेसिस पे overall Soumya Sivakumar code on wages 2019 को क्रिटिसाइज कर सकी है। इस पूरे आर्टिकल में इतनी ही चीज काम की थी, इसलिए मैं इतनी ही चीज आपको बता रहा हूं। बाकी यहाँ पे कुछ इंस्टेंसेस दे रखे हैं, वो आपको चाह के पढ़ के भी देख सकते हो। जो मेजर क्रक्स था इस आर्टिकल का वो इतना ही था। तो I hope आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला दोस्तों। पांच आर्टिकल्स मैंने आज आपके साथ डिस्कस किए। Thank you for watching. ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ वीडियो शेयर करिएगा, इंस्टाग्राम फॉलो कर लीजिए, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए। Have a great day, good bye.